हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर डिक्सन टेक्नोलॉजी के बारे में। दोस्तों, इस कंपनी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं और कंपनी ने कितना बढ़िया परफॉर्मेंस दोस्तों यहाँ पर अपने रिजल्ट में दिखाया और इसमें दोस्तों हमें कैसे परफॉर्मेंस रखना चाहिए रिजल्ट के बाद वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। कंपनी के क्वार्टरली और ईयरली दोस्तों रिजल्ट कितने बढ़िया कंपनी ने प्रेजेंट किए हैं और कंपनी में दोस्तों आने वाले समय में इससे भी बढ़िया इंप्रूवमेंट दिखाई देगी क्या, इस सभी जो क्वेश्चन है उसके आंसर आपको मिलेंगे। प्रॉपर तरीके से देखना दोस्तों, पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे एंड उसके बाद हम यहाँ पर डिसीजन ले पाएंगे इजीली। चलिए स्टार्ट कर लेते दोस्तों। आपको वीडियो अच्छा लगा, मेरे एफर्ट पसंद आए तो जरूर लाइक सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर पहले बात करेंगे दोस्तों रिजल्ट के बारे में। कंपनी ने कोई डिविडेंड वगैरह अनाउंस नहीं किया है, यहाँ पर हमें पता होना चाहिए। देखिए सभी नंबर्स इन लैक्स में दोस्तों। पहले यहाँ पर हम बात करेंगे कंपनी के टोटल इनकम के बारे में। इनकम में दोस्तों revenue for operation and other income include है। यहाँ पर हम देख सकते हैं पिछले साल इस साल कंपनी का रेवेन्यू कैसा रहा। यहाँ पर देखिए दोस्तों पिछले 2020 दिसंबर महीने में देखना one lakh eighty nine thousand seven hundred eleven जो दोस्तों यहाँ पर लैक्स में कंपनी का इनकम था वो बढ़कर देखिए two lakh nine thousand eleven यहाँ पर लैक्स हो चुका है। तो डेफिनेटली कंपनी का दोस्तों परफॉर्मेंस ईयरली बेसिस पर हमें यहाँ पर इनकम के अंदर ग्रोथ कर कर दिखाते हुए नजर आ रहा है। एंड यहाँ पर दोस्तों क्वार्टरली बेसिस पर बात करें तो देख सकते हैं पिछले क्वार्टर में two lakh nineteen thousand five hundred fifty three दोस्तों जो कंपनी का इनकम था वो यहाँ पर कम होकर थोड़ा देखिए two lakh nine thousand eleven यहाँ पर लैक्स हो चुका है। तो कंपनी क्वार्टरली दोस्तों इनकम थोड़ा डाउन दिखाते हुए नजर आ रही है। अब यहाँ पर चीजें देखनी पड़ती है दोस्तों, खाली हम इनकम देखकर अंदाजा नहीं लगा सकते कि कंपनी का रिजल्ट कैसा है बोलकर। अभी इसमें देखिए एक्सपेंसेस देख लेते हैं टोटल किस तरीके से रहे हैं। तो एक्सपेंसेस दोस्तों कंपनी ने इंप्रूवमेंट किए ईयरली बेसिस पर एंड क्वार्टरली बेसिस पर एक्सपेंसेस आल्सो डाउन रहे हैं। यहाँ पर सेम सिचुएशन जैसी इनकम की थी वैसे ही टोटल एक्सपेंसेस की भी दिखाई दे रही है। बट यहाँ पर टोटल जो कंपनी का दोस्तों नेट प्रॉफिट है वो यहाँ पर हम देख लेते हैं। जैसे पिछले साल आपको बताना चाहूंगा दोस्तों कंपनी ने कमाया था कितना देख लेना, five thousand seven hundred twenty nine lakhs का जो प्रॉफिट कमाया था वो इस बार घटकर दोस्तों देखिए three thousand five hundred thirty three lakhs हो चुका है। तो कंपनी का यहाँ पर परफॉर्मेंस ईयरली बेसिस पर डाउन दिखाई दे रहा है एंड क्वार्टरली बेसिस पर आल्सो दोस्तों सेम सिचुएशन है। देखिए पिछले साल सॉरी पिछले क्वार्टर में मीन्स क्वार्टर टू की बात करना चाहूंगा और ये क्वार्टर थ्री के रिजल्ट है। पिछले क्वार्टर में six thousand two hundred thirty seven lakhs में जो प्रॉफिट था वो यहाँ पर घटकर three thousand five hundred thirty three लैक्स हो चुका है। तो कंपनी का दोस्तों यहाँ पर हमें प्रॉफिट कम होते हुए नजर आ रहा है क्वार्टरली एंड ईयरली दोनों बेसिस पर। तो कंपनी यहाँ पर दोस्तों परफॉर्म नहीं कर पाई है, ये याद रखना। अभी यहाँ पर आपके माइंड में आएगा क्यों ऐसा हुआ, तो देखिए मैं आपको यहाँ पर रीज़न बता दूं पहले ही कि देखिए दोस्तों अभी जो कंपनी वर्क कर रही है, अभी जो कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, जॉइंट वेंचर कर रही है, पीएलआई स्कीम का सॉरी पीएलआई स्कीम का जो बेनिफिट है दोस्तों वो भी कंपनी को मिलेगा कैसे, प्रोसेस में दोस्तों, रनिंग प्रोसेस में है। और ये जो चीज़ें मैंने आपको बताई, जो कंपनी के जॉइंट वेंचर हो रहे हैं, पार्टनरशिप वगैरह हो रही है, तो इनका यहाँ पर आपको जो बेनिफिट है ना वो आने वाले समय मिलेगा। इसलिए कह रहा हूँ कि हमें डिटेल पता होनी चाहिए क्या हो रहा है एक्चुअली और किस तरीके से कंपनी यहाँ पर इम्प्रूवमेंट कर पाएगी। दोस्तों आपको कहूँगा जो भी कंपनी के यहाँ पर बेनिफिट है ना वो आपको फ्यूचर ओरिएंटेड सोच कर ही यहाँ पर निवेश करने के लिए सोचने चाहिए। जो आप बेनिफिट कमाना चाहते हैं, कंपनी से यहाँ पर उम्मीद रख रहे हैं ना, तो उनके लिए कह रहा हूँ कि लंबे समय का दाव ही इस कंपनी में आपके लिए काबिल रहेगा दोस्तों, क्योंकि कंपनी आने वाले समय में ही आपको ग्रोथ दिखा पाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजल्ट का इम्पैक्ट दोस्तों स्टॉक पर कोई ज़्यादा दिखाई नहीं दिया, क्योंकि स्टॉक ऑलरेडी यहाँ पर करेक्ट हुआ है। रिजल्ट से पहले ही पंद्रह परसेंट डाउन है, पंद्रह से सोलह परसेंट के ऊपर, तो कोई ज़्यादा फर्क नहीं गिरेगा। क्योंकि देखिए जो स्टॉक छः हज़ार दो सौ पर चलता था आज यहाँ पर चार हज़ार तीन सौ पर है, तो करीब यहाँ पर हम कह सकते हैं दो हज़ार के करीब दोस्तों डिफरेंट नज़र आता है। राउंड फिगर भी यहाँ पर हम समझे तो, तो डिफरेंट भी अच्छा है, करेक्शन इसलिए ज़्यादा दिखाई नहीं दे रहा है। बट दोस्तों रिजल्ट थोड़े डाउन रहे और मैं आपको कहूँगा इसके जो यहाँ पर ईयर ऑन बेसिस पर बात करें तो 25 परसेंट से कंपनी का नेट प्रॉफिट थोड़ा यहाँ पर फॉल्स होते हुए नजर आ रहा है दोस्तों, ये बात हमें पता होनी चाहिए। अब यहाँ पर आपका डिसीजन आएगा कि सर इसमें हम क्या करें, तो डेफिनेटली दोस्तों आप लंबे समय के लिए इसमें रह सकते हैं, कंपनी आपको रिटर्न कमा कर देगी। एबिलिटी अच्छी है ज़रूर, बट थोड़ा वक्त देना पड़ेगा। वक्त के साथ दोस्तों इसमें इंप्रूवमेंट भी दिखाई देगी। खाली यहाँ पर कंपनी का जो बिजनेस है और उसकी डिमांड क्या है आप वहाँ पर फोकस करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिटर्न मिलेंगे, क्योंकि जो कंपनी स्मार्टफोन दोस्तों, इलेक्ट्रिक प्रोडक्ट वगैरह ये जो चीज़ें बना रही है ना, इसका तगड़ा बेनिफिट इसको मिलेगा। और यहाँ पर ये कंपनी इंप्रूवमेंट करने में दोस्तों कोई भी देरी नहीं करेगी। जब यहाँ पर इसका बेनिफिट दिखाई देगा ना आपको, तब डेफिनेटली कंपनी आप बढ़िया इंप्रूवमेंट कर कर दिखाते हुए नजर आएगी। क्योंकि देखिए ये जो चीज़ें कंपनी के अंदर चल रही है वो धीरे धीरे ग्रोथ कर कर दिखाएगी और धीरे धीरे दोस्तों स्टॉक भी आपको यहाँ पर इंप्रूवमेंट कर कर दिखाएगा। तो आई होप, मुझे लगता है आप रिजल्ट समझ चुके और एक एक पॉइंट को अंडरस्टैंडिंग करना दोस्तों कि कंपनी अच्छी है, बिल्कुल कंपनी के रिजल्ट थोड़े उन्नीस बीस आए जरूर है, बट कंपनी वैल्यूबल है, इसमें हमें कंटिन्यू रहना चाहिए। और दोस्तों अच्छे दाम पर मिले तो ज़रूर इसमें क्वांटिटी बढ़ाने के लिए भी सोचना चाहिए, क्योंकि कंपनी आने वाले समय में काफ़ी बड़ी इंप्रूवमेंट भी कर कर दिखाएगी और wealth Creation भी। Thank you so much.